नौरात्री के तीसरे दिन दुर्गाजी के तीसरे रूप चंद्रघंटा देवी के वंदन, POOJAN और स्तवन करने का विधान है इन देवी के मस्तक पर गंटे के आखार का अर्दचंद्रमा विराजवान है इसी लिए इनका नाम चंद्रघंटा पड़ा इस देवी के दस हाथ माने गए हैं और ये खड़ग आदी विभिन अस्त्र और सस्त्र से सुसजित हैं ऐसा माना जाता है कि देवी के इस रूप की पूजा करने शे मन को अलोकिक शांती प्राप्त होती है और इससे न केवल इस लोक में अपितू पर लोक में भी परम कल्यान की प्राप्ती होती है चंद्र घंटा देवी जी की पूजा अर्चना के लिए निम्न मंत्र पिंडज प्रवरा रूड़ा चंद पात्र कहिरूता प्रशादम तनुते मद्यम चंद्र घंटे ती विशूता अर्थात स्रेस्ट सिंग पर्शवार और चंद कादी अस्त सस्त से युक्त मा चंद्र घंटा मुझ पर अपनी किर्पा करें मा चंद्रघंटा ध्यान मंद्र। वंदेवांचित लाभाये चंद्रार्धक्रत शेखरं सिंगारूळा चंद्रघंटा यससुनीम। मनिपुर सिताम तरतिय दुरगा त्रिनेत्राम। खंग गदात्रिशूल चाप शर्पदं कमंडलू मालावरा भीत कराम। पटाम बरबरदानाम दूहास्या नानालंकार भूसिताम। मंजीर आरके यूर किंकिडी रत्न कुंडल मंदिताम। प्रपुल वंदना विबाधारा कांत कपोलाम तुंग कुचाम। कमनियाम लावान्याम। छीड कटी नितंब नीम। माचंद घंटा इस्तोत्र। आप दुद्धारिनी त्वरीम आध्या सक्तिही। शुबपराम आली मादी। शिद्धि दात्री चंद घंटा प्रणमा भ्यम। नाना रूप धार्णी इच्छा नईय श्वर दायनीम। सोभाग्या रोग्य दायनी चंद्रघंट प्रणमा भ्यहं। या देवी श्वर्व भूतेशू माचंद्रघंटा रूपेण संसिदा नमस्तसै नमस्तसै नमो नमाव। माचंद्रघंटा कवच रहेष्यम स्रोणू वच्छामि सैवेशी कमलानने स्रीचंद्रघंटा स््य कवचम् सर्वसिद्धिदायकं। बिना न्याशं बिना विनियोगं बिना शापुद्धदा बिनाश होमं इस्नानं सोचादिनास्ति इस्रदा मात्रेन सिद्धिदाम पुशिस्याम कुटिलाये वंच कायनिंदकाये च नदात्वयं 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 कदाचितं मा चंद्र घंटा की आरती मा जै मा चंद्र घंटा सुगदाम पून की जो मेरे काम चंद्र समाज तू सी तल दाती चंद्र तेज किर्णों में समाती मन की मालक मन भाती हो चंद्र घंटा तुम वर दाती हो सुन्दर भाव को लाने वाली हर संकट में बचाने वाली हर बुद्वार को तुझे द्यावेज रद्दा सैथ तो भी ने शुनाए मूर्ती चंद्र आकार बनाए सीज जुका कैवन की बाता पून आज करो जगत दाता मा चंद्र घंटा की पूजावा भोग विधी नौरात्री के तीसरे दिन मा चंद्र घंटा की पूजा करनी चाहिए मा को लाल रंग के पुस्प चढ़ाएं मा को लाल सेब चढ़ाएं जब आप मा को भोग चढ़ाएं और मंत्रों का जाप करें तो घंटी जरूर बजाएं मा चंद्र घंटा को दूद अरपित करें और दूद से बनी चीजों का ही भोग लगाएं पूजा के अंत में छमा प्रार्थना जरूर पड़ें। दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और आपको अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट और शेयर कर दें।